हे दोस्तो नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजिनर कुमार मनीज सौगत करता हूँ आपके यूटूब चैनल जोब इंडिया में दोस्तो अभी अभी नई नोटीस निकल के आ रही है एम्स की तरब से एम्स नौर्सेट 2021 के बारे में दोस्तो बड़ी अपडेट आज है 24 जनवरी की नई नोटीस जिसमें दोस्तो 738 बच्चों को बाहर कर दिया गया है एम्स नौर्सेट 2021 से जी हैं दोस्तो बहुती बड़ी खबर निकल के आ रही है इसका दोस्तो पेडिया भी आ चुका है तो दोस्तो चलिए आपको लेके चलते हैं ओफीसली वेबसाइट पर आपको जानकाई देने वाले हैं क्यों 738 बच्चों को बाहर किया गया है रीजन क्या है सारी जानकाड़ी दोस्तो आपको जो है इस वीडियो में दी जाएगी तो हमारे साथ बने रही है पूरा वीडियो देखिए चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले वेबसाइट पर अभी आप लोग देख सकती हो यह दोस्तो ओफीसली वेबसाइट है एमस का यहाँ पर आप लोग चेक कर सकती हो आल इंडिया इंस्टिटीट ओफ मेडिकल साइंसेज न्यू दिल्ली एमस से नई दिल्ली का दोस्तो ओफीसली वेबसाइट है इसका लिंक नीचे डिसक्रिसन बॉक्स में दिया गया है वहाँ पर किलिक करके इस वेबसाइट पर आ सकती हो इस वेबसाइट पर आने की बात दोस्तो यहाँ पर आप लोग देखोगे रिकूर्मेंट का ओप्सन है इस पर किलिक करके भी आप लोग अपडेट ले सकती हो यहाँ पर आप लोग देख सकती हो important announcements बे आओगे तो नीचे यहाँ पर आएगा notice option जिसमें आपको list दोस्तो मिल जाएगी amsternorset 2021 cancel for the institute allocation तो इस पर दोस्तो किलिक करोगे तो PDF जो है डाउनलोड हो जाएगी और देखिए यह है दोस्तो PDF अब यहाँ पर दोस्तो बोला गया है देखिए बता दें आप लोगों को 738 बच्चों को बाहर कर दिया गया है amsternorset 2021 से उपर सबसे पहले notice आप लोग चेक कर लोग इस notice में क्या जानकाई दी गई है 22 जनवरी 22 amstern नई दिल्ली की तरफ से notice number 10 oblique 22 दिया गया है कि दोस्तो ओनलाइन seat allocation की जो last date थी 15 जनवरी 2022 थी यानि कि allocation process and fill choice है तो दोस्तो जो preference की जो last date थी या दोस्तो 15 जनवरी थी अब इन्हें जो 738 बच्ची है इनको दोस्तो amstern ने SMS किया था email किया था दोस्ते तीन बार इन्हें SMS किया है और इन्हें दोस्तो email किया कि आप जो है preference फिल कर दो choice फिल कर दो seat allocation के लिए लेकिन इन्होंने दोस्तो फिल नहीं किया है अब इन्हें दोस्तो बता दें तो दोस्तों तीन बार जो है update करने के बाद इन्होंने कोई update नहीं दिया है इसकी वज़े से दोस्तो इन्हें Amps North 622 से बाहर कर दिया गया है तो Online Seat Allocation दोस्तों ने उन्हें फिल नहीं किया था इसलिए दोस्तों इन्होंने जो है इनको जो है बाहर कर दिया गया है 738 बच्चों को बाहर किया गया है जिसकी लिश्ट यहां पर दी गई है इनका दोस्तों रेंक दिया गया है आप लोग देख सकते हो इनका रेंक काफी अच्छा था 142 रेंक था इनको दोस्तों बाहर कर दिया गया है इनके Category OBC, NCL और यह male है रोल लंबर इनका दिया गया है, रोल लंबर देख सकती हो और रैंक यहाँ पर आप लोग देख सकती हो रैंक दिया गया है, रोल लंबर दिया गया है, केटगरी दी गई है ऐसे करके आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पर देखिए, कुल यहाँ पर टोटल टोटल 738 बच्चों को बाहर किया गया है 738 बच्चों को AMS Norset 2020 से बाहर कर दिया गया है Online Seat Allocation, Fill या पिर रिफरेंस इन्होंने नहीं दिया था जिसकी लाज़ डेट 15 जन्वरी थी इसके बाद भी दोस्तों बता दें दिया गया है यह दोस्तों AMS का कहना है बाकि आप लोग और कोई जानकारी चाहती हो नीचे केमेंट कर दो थेंकि दोस्तों मिलती है नेश वीडियो में कैसा लगा अपडेट जरू बताईएगा धन्यवाद